देश में लोकसभा चुनाव हो या विधानसभा चुनाव, सीधी लड़ाई एनडीए और इंडिया ब्लॉक के बीच होती है और एक बार फिर से इंडिया ब्लॉक बिखर सा गया है। RJD ने 20 से 21 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने की तैयारी कर ली है, ऐलान कर दिया है। tejashwi yadav की पार्टी RJD के राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज झा ने झारखंड विधानसभा चुनाव से पहले झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस को 24 घंटे की आखिरी मोहलत दी है। साफ तौर पर मनोज झा के द्वारा कहा गया है कि मनचाही सीटें नहीं मिलने पर सोमवार को RJD अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर देगी और RJD 20 से 21 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेगी। दरअसल झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शनिवार को इंडिया ब्लॉक में सीट शेयरिंग का ऐलान किया था। हेमंत सोरेन ने मीडिया के सामने यह कहा था कि कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा 70 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी, बाकी की 11 सीटें RJD और वामपंथी पार्टियों के लिए छोड़ दी जाएगी। 11 में से RJD कितने पर लड़ेगी और वामपंथी पार्टी का क्या शेयर होगा यह बाद में तय होगा। लेकिन आज RJD ने बताया कि उसे सिर्फ 3 से 4 सीट देने की बात कही गई है। RJD से राज्यसभा सांसद राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज झा ने कहा कि पिछले 3 दिनों में झारखंड मुक्ति मोर्चा से सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत जरूर हुई। शुक्रवार को tejashwi yadav और हेमंत सोरेन की मुलाकात हुई, लेकिन इसमें यह तय नहीं हुआ कि RJD कितने सीटों पर चुनाव लड़ेगी। मिलकर चुनाव लड़ेंगे, ये बात जरूर सामने आई। सीट शेयरिंग पर जब चर्चा किया गया तो RJD को सही सम्मान नहीं मिला। जेएमएम यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेताओं के द्वारा सही सम्मान नहीं दिया गया RJD को। और अब 24 घंटे की आखिरी मोहलत मैं दे रहा हूं कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा को, वो तय कर लें कि RJD को कितने सीटें देनी है। RJD को अगर मनचाही सीटें नहीं मिलती है तो RJD 20 से 21 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेगी। पिछले विधानसभा चुनाव में भी RJD ने मन मारकर 7 सीटों पर चुनाव लड़ा था, लेकिन इस बार हम मानने को तैयार नहीं हैं। इस बार हम अकेले दम पर 20 से 21 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और हम उसी सीट पर चुनाव लड़ेंगे जहां हमारा जनाधार झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस से मजबूत है, जहां RJD के वोटर्स हैं, जहां RJD का वोट बैंक है, वहां हम अपने उम्मीदवार को उतारेंगे और बाकी सीटों पर मैं अपने गठबंधन को सपोर्ट कर दूंगा। मनोज झा ने कहा कि शनिवार की शाम में हमारी फिर से झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेताओं से मुलाकात हुई थी, उसमें RJD नेताओं को सही सम्मान नहीं दिया गया। RJD की ओर से झारखंड प्रभारी और पूर्व केंद्रीय मंत्री जयप्रकाश नारायण यादव बात करने गए थे, लेकिन उनसे अच्छे तरीके से बात नहीं की गई। झारखंड मुक्ति मोर्चा से जो बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि RJD को सिर्फ 3 से 4 सीटें दी जाएगी।
इससे ज्यादा संभव नहीं है। मनोज झा ने कहा कि 3-4 सीट पर चुनाव लड़ने का ऑफर न हमारे नेता को मंजूर है, न हमारे कार्यकर्ताओं को मंजूर है। हमारी पार्टी RJD तैयार है 20 से 21 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने को। तो एक बार फिर से इंडिया ब्लॉक बिखर सा गया है। झारखंड विधानसभा चुनाव से पहले ही अनबन शुरू हो गई है। tejashwi yadav झारखंड में हैं, उनकी मुलाकात हुई थी हेमंत सोरेन से, लेकिन सीट फॉर्मूले पर बात नहीं बन पाई। उसके बाद जब एक बार फिर से RJD के नेता और झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता एक साथ बैठे तो मनोज झा का दावा है कि RJD के नेता को सही सम्मान नहीं दिया गया। अब हम लोग तैयार हैं, 20 से 21 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेंगे और उन सीटों पर चुनाव लड़ेंगे जहां हमारा जनाधार है, जहां हमारे वोटर्स हैं, जहां हमारा वोट बैंक है, और उन सीटों को हम छोड़ देंगे जहां हमारा जनाधार नहीं है, वहां हम अपने गठबंधन को सपोर्ट करेंगे। मनोज झा ने अपने बयान में यह भी साफ तौर पे बता दिया है कि हमने 24 घंटे की आखिरी मोहलत दी है कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा को। सोमवार तक अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस RJD को मनचाही सीट नहीं देती है तो RJD अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर देगी 20 से 21 सीटों पर, और सोमवार को ही अपने उम्मीदवार की पहली सूची RJD जारी कर देगी। अब देखना दिलचस्प रहता है कि झारखंड विधानसभा चुनाव से पहले जिस तरह से इंडिया ब्लॉक दिख रहा है, इससे फायदा किसको मिलता है, RJD को फायदा होता है या फिर एनडीए को फायदा होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। आप तमाम अपडेट के लिए, तमाम जानकारी के लिए जरूर रहे फर्स्ट बिहार के साथ।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.
Bharatiya Janata Party का सदस्य बनने के लिए आठ आठ शून्य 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 दो शून्य दो चार पर मिस्ड कॉल करें। निवेदक भारतीय जनता पार्टी बिहार।